तो डॉक्टर गुरु, मेरा सबसे पहला सवाल तो यही कि जातिगत जनगणना पर क्या एक और कंफ्यूजन दिखा और संघ के भीतर दिखा?
गरिमा जी, आपको और पैनल में उपस्थित हमारे सभी वरिष्ठ साथियों को हमारा प्रणाम। देखिए, कहीं भी किसी प्रकार का कोई कंफ्यूजन नहीं है। जहाँ तक संघ की बात है, मैं स्पष्ट कर देना चाहता हूँ कि संघ की जो राय है वो रखने का अधिकार मात्र तीन लोगों के पास है, सरसंघचालक जी के पास, सरकार्यवाह जी के पास और अखिल भारतीय प्रचार प्रमुख सुनील आंबेकर जी के पास, जिनका ट्वीट आपने पढ़ा। और यह स्पष्ट है, हमारे समाज में गैर बराबरी है, समाज में असमानता है, इससे लड़ने की आवश्यकता है और इससे लड़ने के लिए आरक्षण हो, जातिगत जनगणना हो, उस पर विचार किया जाएगा। लेकिन जानबूझ करके अकारण CONGRESS के ट्विटर हैंडल का आपने जिक्र किया, RJD के ट्विटर हैंडल का आपने जिक्र किया। देखिए, कई लोगों का सर्वाइवल इस पे निर्भर करता है, कई लोगों पे अस्तित्ववादी संकट के बादल मंडरा रहे हैं।
हम्म।
अभी देखा आपने INDIA ALLIANCE का क्या हश्र हुआ है, राष्ट्रीय जनता दल का क्या हश्र हुआ है। तो अस्तित्ववादी संकट से लड़ने के लिए ये तरह तरह के शिगूफों को छोड़ते रहते हैं। और देखिए गरिमा जी, ये स्पष्ट हमें समझने की आवश्यकता है, संघ कोई आज से ऐसा कह रहा है ऐसा नहीं है। आपको भी स्मरण होगा 2018 में सरसंघचालक MOHAN BHAGWAT जी ने इसी संदर्भ में नई दिल्ली के विज्ञान भवन के डायलॉग में स्पष्ट रूप से कहा था, आरक्षण कब तक? तो आरक्षण जब तक आरक्षित वर्ग चाहे तब तक, जब तक दलित, वंचित, शोषित, पीड़ित, एससी, एसटी, ओबीसी कहेंगे आरक्षण है, तब तक देश में आरक्षण रहेगा।
हम्म। हम्म।
लेकिन इसके बावजूद तरह तरह के भ्रम, तरह तरह के भ्रांतियों को समय समय पे फैलाया जाता है। तो संघ का अपना इतिहास रहा है।
लेकिन श्रीधर गाड़गे विदर्भ के प्रमुख नागपुर में संघ के मुख्यालय में ऑफिशियली मीटिंग करते हैं, जिसमें विधायक शामिल होते हैं शिवसेना के भी और BJP के भी, जिनको ब्रीफ करते हैं।
2018 के पहले आप देखिएगा,
और ये सालाना ब्रीफिंग है, ऐसा नहीं कि कोई अचानक उठकर आ गया। तो श्रीधर गाड़गे इन सारे विधायकों को ब्रीफ करते हैं, संघ के मुख्यालय में ब्रीफ करते हैं और फिर बाहर आकर मीडिया को बयान देते हैं और कहते हैं कि संघ का मानना है, RSS का मानना है, जातिगत जनगणना हानिकारक है देश के, इसे आप ऑफिशियल स्टेटमेंट नहीं मानते।
देखिए ऐसा उन्होंने नहीं कहा है। और मैंने मैंने गरिमा जी, हाँ जवाब दे देते हैं हम। मैं पुनः आपके इस प्रश्न का जवाब दे देता हूँ जो मैंने प्रारंभिक प्रबोधन में भी दिया था कि संघ का ऑफिशियल स्टैंड क्या होता है। ये संघ के तीन लोग तय करते हैं, सरसंघचालक MOHAN BHAGWAT जी, सरकार्यवाह दत्तात्रेय होसबोले जी और अखिल भारतीय प्रचार प्रमुख सुनील आंबेकर जी। कोई चौथा, पांचवा, छठा व्यक्ति जो भी बोला उस व्यक्ति की व्यक्तिगत राय हो सकती है।
ठीक है,
ऐसा कहीं भी नहीं कहा गया है कि संघ का ऑफिशियल स्टैंड ये है।
हम्म,
संघ का ऑफिशियल स्टैंड क्या है ये इन तीनों के द्वारा ही तय होता है और संघ का ऑफिशियल स्टैंड सुनील आंबेकर जी ने अपने ट्वीट के माध्यम से स्पष्ट किया है।
ठीक है,
2018 में MOHAN BHAGWAT जी ने विज्ञान भवन में पूरे देश के सामने स्पष्ट किया था।
हम्म,
उन्नीस में वसंत व्याख्यान माला देते हुए भी यह स्पष्ट किया गया था, if untouchability is not a sin then nothing is a sin. अगर छुआछूत पाप नहीं है तो दुनिया में कोई भी चीज पाप नहीं है।
तो फिर गुरु संसद में, तो फिर गुरु आप कह रहे हैं कि कोई कंफ्यूजन नहीं है, और मैं भी मान लेती हूं कि कोई कंफ्यूजन नहीं।
गरिमा जी, मैं फेहरिस्त बता सकता हूं आपको। आज संघ का ही एक अंग है।
सुनील आंबेकर ने जो कहा मैं उस बात को मान लेती हूं कि जातिगत जनगणना होनी चाहिए, सामाजिक समरसता और एकात्मता खंडित ना हो, ऐसी जातिगत जनगणना होनी चाहिए। तो फिर संसद में जो नित्यानंद राय कह रहे हैं कि भाई कोई विचार नहीं जातिगत जनगणना का, सेंसस में ओबीसी के डेटा को शामिल करने का, फिर यहां कंफ्यूजन है क्या?
नहीं नहीं गरिमा जी, कंफ्यूजन शब्द का उपयोग बार बार आप करके दर्शकों के मन में कंफ्यूजन अगर पैदा करना चाहती हैं तो ये मेरे कार्य क्षेत्र का हिस्सा नहीं है।
मैं तो समझना चाहती हूं गुरु आपसे, आप मुझे सादी जबान में समझा दीजिए।
लेकिन नित्यानंद राय जी गृह राज्य मंत्री हैं, हमारे देश के गृह मंत्री। मैं, मैं, अब, मैं बिल्कुल सादी जबान में आपको समझा रहा हूं, अगर आप समझने की इच्छा रखती हैं तो। आपने नित्यानंद राय जी को कोट किया, मैं आपसे विनम्रता पूर्वक आग्रह करता हूं कि उनके वरिष्ठ, हम सब के वरिष्ठ केंद्रीय गृह मंत्री AMIT SHAH जी ने जातिगत जनगणना पे क्या कहा है, जरा यह भी बताइए अपने दर्शकों को। नित्यानंद राय जी ने कहा है, लेकिन AMIT SHAH जी देश के यशस्वी केंद्रीय गृह मंत्री ने यह कहा है कि भारतीय जनता पार्टी कभी भी जातिगत जनगणना के विरोध में नहीं है। ये बोलने में क्या दिक्कत होती है आपको? लेकिन एक स्टेटमेंट को उठा करके, एक नित्यानंद राय जी के स्टेटमेंट को उठा करके, एक डांगे जी के स्टेटमेंट को उठा करके पूरे संघ को, पूरे भारतीय जनता पार्टी को जो कहते हैं ना, painting everyone with the same brush, ये ठीक है कुछ लोगों के लिए एक एजेंडा।
गुरु, गुरु इतना, गुरु आप बहुत गंभीर प्रवक्ता हैं और इसीलिए मैं गंभीरता से फिर सवाल दोहरा दूं। आपने कहा नित्यानंद राय के एकमात्र बयान को उठाकर भ्रम पैदा करने की स्थिति है, ये इतना क्या गैर जरूरी बयान है? नित्यानंद राय केंद्रीय गृह राज्य मंत्री on the floor, on in the parliament house पर, हाउस में रिटन स्टेटमेंट में पूछे गए सवाल के जवाब में कहते हैं कि केंद्र की कोई योजना नहीं है जाति आधारित जनगणना की।
गरिमा जी तो
क्या ये इतना हल्का स्टेटमेंट है गुरु?
नहीं, गरिमा जी ये हल्का है या भारी है आप कह रही है, मैं इस पे कोई टिप्पणी नहीं कर रहा हूं। मैं आपको बस इसका उदाहरण दे रहा हूं कि केंद्रीय गृह मंत्री श्री AMIT SHAH जी ने भी सार्वजनिक रूप से पब्लिक डोमेन में पब्लिकली ये कहा है कि BJP is never oppose to the idea of caste census.
ठीक है,
Bharatiya Janata party caste census के आइडिया के कभी भी विरोध में नहीं है। गरिमा जी थोड़ा मुझे बोलने का मौका दीजिएगा। मैं एक पुस्तक पढ़ रहा हूं, ये पुस्तक है प्रोफेसर नलिन मेहता जी की, और नलिन मेहता जी ने इस पुस्तक के पेज नंबर 24 पे एक चैप्टर है how the BJP became the most socially representative party in UP, उसमें एक डेटा कोट कर रहे हैं। नलिन मेहता जी प्रोफेसर हैं नेशनल यूनिवर्सिटी ऑफ सिंगापुर में। ये कहते हैं कि भारतीय जनता पार्टी में 113 ओबीसी, 43 आदिवासी, तिरपन अनुसूचित जाति यानी दलित समाज के सांसद हैं। अगर अलग शब्दों में कहें तो लगभग सैंतीस प्रतिशत BJP के सांसद ओबीसी समाज के हैं, चौदह प्रतिशत अनुसूचित जनजाति समाज के हैं, अठारह प्रतिशत एससी समाज के हैं।
ठीक है,
और लगभग जातिगत जनगणना के आसपास जो आर्गुमेंट है, सत्तर प्रतिशत तक, सत्तर प्रतिशत तक SC, ST, OBC member of parliament जो है वो भारतीय जनता पार्टी में है।
बिल्कुल गुरु, मैंने माना कि आपका जो सोशल इंजीनियरिंग है जिसमें ओबीसी रिप्रेजेंटेशन की आप बात करते हैं, मैंने मान लिया कि ओबीसी के सबसे बड़े हितैषी आप हैं।
देश के इतिहास में पहली बार संविधान के सर्वोच्च स्थान पर एक आदिवासी की बेटी बैठी है।
जो आपका क्लेम है, आपका दावा है, सच्चा दावा है, आपने रिप्रेजेंटेशन दिया, तो ये कहने में क्यों गुरेज है कि 24 के बाद जो पहली जातिगत जनगणना, पहली जो जनगणना होगी, जो सेंसस होगा, उसमें आप डेटा शामिल करेंगे? फ्लोर ऑफ द हाउस ही कह दीजिए, और फ्लोर ऑफ द हाउस भी नहीं कहना चाहते हैं तो आउटसाइड ऑफ द हाउस कह दीजिए।
नहीं नहीं गरिमा जी देखिए, ये हाँ या ना, ब्लैक एंड व्हाइट, पहला तो मैं ये कहने के लिए अधिकृत हूँ नहीं। मैं जब सदन में जाऊँगा, मेरे पास जब भी अथॉरिटी आएगी तो आप मुझसे ये सवाल करिएगा तो मैं आपको ये जवाब दे पाऊँगा। लेकिन action speak louder than words. जिन्होंने जातिगत जनगणना का शिगुफा फैलाया है उन्होंने क्या दिया है? NITISH KUMAR जी महादलित मूसर समाज के आने वाले जीतन राम मांझी जी को विधानसभा के फ्लोर पे ही कहते हैं, तुम बन नहीं सकते थे, तुम काबिल नहीं थे, तुमको मैंने बनाया। लालू यादव जी, मैंने देखा कि उनकी पांचवी बेटी भी अब राजनीति में आ रही है। लालू यादव जी के सामाजिक न्याय की परिभाषा क्या? अध्यक्ष मैं, उप मुख्यमंत्री मेरा बेटा, मंत्री मेरा बेटा, राज्यसभा मेरी बेटी, विधान परिषद में मेरी बीवी।
नहीं, हाँ गुरु, परिवारवाद पर अलग डिबेट हो जाएगी, ठीक है।
अरे ये सामाजिक न्याय होता है क्या? सामाजिक न्याय और लोकतंत्र की परिभाषा मेरे परिवार में शुरू होगी और मेरे परिवार में अंत हो जाएगी, ऐसे नहीं होता है।
तो जब ओबीसी, मैं फिर से उसी प्रश्न पर आ जाती हूं भाई, ओबीसी के सबसे बड़े हितैषी आप, रिप्रेजेंटेशन सबसे ज्यादा देने वाले आप, वोट हासिल करने वाले आप, योजनाएँ बनाने वाले आप, तो फिर जातिगत जनगणना पर ये क्लैरिफिकेशन आप क्यों नहीं दे पाने की स्थिति में है कि आएँगे 24 के बाद सत्ता में आएँगे, लौटेंगे, 25 में सेंसस होगा, डेटा शामिल करेंगे ओबीसी का।
हम्म।
खैर यहाँ तो कंफ्यूजन है ना फिर।
नहीं, उचित समय पे गरिमा जी देखिए, मैं पुनः आपकी इसी आपने कोई कंफ्यूजन, अरे कंफ्यूजन गरिमा जी, फिर आप कंफ्यूजन कोई नहीं है, कंफ्यूजन आप पैदा कर रही हैं। मध्य प्रदेश में, छत्तीसगढ़ में, राजस्थान में जो चुनाव के नतीजे आए हैं उससे सब कंफ्यूजन दूर हो गया है।
आ,
मध्य प्रदेश के इतिहास में पहली बार दलित समाज का उप मुख्यमंत्री, राजस्थान में पहली बार दलित समाज का उप मुख्यमंत्री, छत्तीसगढ़ बनने के बाद पहली बार आदिवासी मुख्यमंत्री, मध्य प्रदेश में डॉक्टर मोहन यादव मुख्यमंत्री। कोई कंफ्यूजन नहीं है।
तो चलिए यहाँ से ये तो सिद्ध हुआ ना गुरु कि जातियों की बात करना, जातियों की बात करना जात पात में बांटने का पाप नहीं है, हेंस प्रूव्ड।
भारतीय जनता पार्टी सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास।
नहीं नहीं, देखिए गरिमा जी, ऐसा है कि जो बात करते हैं उन्होंने नरसंहार किया है, जो बात करते हैं उन्होंने कितना दिया है आप बताइए ना। हाँ। यहाँ पे राजस्थान में CONGRESS की इतनी लंबे समय तक सरकार थी, भारतीय जनता पार्टी के साथ जनता दल यूनाइटेड की bihar में सरकार रही है, अभी जनता दल यूनाइटेड की सरकार bihar में है, उन्होंने तो प्रमोशन में मिलने वाले आरक्षण को समाप्त कर दिया। आप बताइए, अपने केसी त्यागी जी बैठे हैं यहाँ पे, जनता दल यूनाइटेड ने कितने दलित सांसदों को राज्यसभा भेजा है? शून्य। कितने दलित उनके पार्टी के अध्यक्ष बने हैं? शून्य। हमारे यहाँ देख लीजिए आप, देखिए हाथ कंगन को आरसी क्या, पढ़े लिखे को फारसी क्या।
उनके पास मात्र 16 सांसद हैं गुरु, उनके पास मात्र 16 सांसद हैं। खैरी में।